करी पत्ता को एक महीने तक इसी तरीके से फ्रेश रख सकते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये करी पत्ता बिल्कुल फ्रेश दिख रहा है। ये एक महीने पहले का वीडियो है। इसे हमने कैसे स्टोर किया है तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, दो मिनट का वीडियो है। तो सबसे पहले हमने करी पत्ते को लाया था तो दो तीन पानी से इसे रगड़ के धो लेंगे। ठंडा पानी से धोना है। इसमें जितना भी धूल मिट्टियाँ होंगे उसे अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे। तो खुले बर्तन लेंगे, खुले बर्तन में अच्छे से धोएँगे। तो हमने एक पानी से धो लिया है, गंदा पानी फेंक करके साफ़ पानी दोबारा लिया है। फिर से इसे डुबो के अच्छे से रगड़ के धोएँगे। तो हल्के हाथों से रगड़ना है, इतना रगड़ना है कि बस पत्तियाँ का धूल मिट्टी हट जाए। अगर ज़्यादा आप रगड़ देंगे तो वो पत्ता सॉफ्ट हो जाएगा। धोने के बाद एक छन्नी में रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए, ताकि इसका सारे पानी अपने आप ही निचोड़ जाए। आप चाहे तो ये काम रात में भी करके रख सकते हैं। धो करके किसी छन्नी पे रख दें, पंखा ना चलाएँ, ऐसे ही रख दें तो ये सारे पानी सूख जाते हैं। अब एक कॉटन का कपड़ा या फिर सॉफ्ट कपड़ा लेना है, सारे पत्तियों को पोंछेंगे हल्के हाथों से। एक दूसरे के ऊपर पत्तियाँ चिपक जाते हैं तो उसमें पानी रहता है, इसीलिए पत्तियाँ चिपक जाते हैं। तो हर एक पत्तियाँ को हटा करके उसे हल्के हाथों से पानी को साफ कर लेंगे। पानी थोड़ा सा भी नहीं होना चाहिए। अगर एक भी पत्तियाँ में पानी रह जाएँगे तो आपके एक पत्ता गलेंगे, उसके साथ साथ धीरे धीरे सारे पत्तियाँ गलने लग जाते हैं। सारे पत्तियों को खोल खोल के हल्के हाथों से कॉटन के कपड़ा से पोंछ लेंगे। ये देखिए, और इसी तरीके से फ्रेश करी पत्तियाँ बनी रहती है। आप चाहे तो इसका इस तरीके से पानी सुखा करके पत्तियों को तोड़ करके भी रख सकते हैं, पर मैं इसी तरीके से साबुत ही रखूँगी। जब भी ज़रूरत होते हैं तो एक टहनी निकालें और उसमें से पत्तियाँ निकाल करके आप अपने ज़रूरत के अनुसार काम कर सकते हैं। बस हल्के हाथों से इसका पानी पोंछना है ताकि पोंछने के टाइम में पत्तियाँ सॉफ्ट ना हो। अब एक एयर टाइट डब्बा लेंगे। आप चाहे तो डायरेक्ट भी रख सकते हैं, नहीं तो कॉटन के कपड़ा या फिर टिश्यू कपड़ा में लपेट करके एयर टाइट डब्बे में रखें, ढक्कन को बंद कर दें और इसे फ्रिज में रख दें। ये एक महीने तक या फिर बीस दिन तक ज़रूर फ्रेश रहते हैं और इसे फ्रिज में रख देंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। आप वीडियो के एंड में भी चार वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.